नमस्का दूस्टों पेल्टिक्स में आपका भर्बल स्वागत थे दूस्तों आज के इस क्लास में यूपिट प्लस सी एजीती दोजार चोविस के लिए एनिमल हैस्वेंडरी पसपालन के वन लाइनर के कोर्शन्स को सॉल्ब करने वाले हैं इस क्लास में दोस्तों ये डियाप कुमारे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजे लाइक कीजे शेयर कीजे और आईए सुरू करते हैं यहाँ पर पहला है वफाई लोग पहला कोर्शन है भाहस का जन्तु वैग्यानिक नाम आपको बताना है तो वो वैलिस है भारत में सरवा सरवादिक वसा किस भैस की प्रजाती में पाई जाती है तो भधावरी में 13% नेक्स कोर्शन है बदावरी का मोलिस्थान क्या है तो उतरपडेस के इटावा जिले में भारी बोजा खीचने वाली भैस की कौन सी पर जाती है तो जफराबादी है पसो में काला सोना किसे कहा जाता है तो भैस को कहा जाता है साइलेंट हीट लक्षन है भैस का भैस के कीचड़ पानी में नहाने बैटने की क्रिया क्या कहलाती है तो बाइलोईन कहलाती है सबसे स्रेश्ट भैस की नसल मुर रहा है और सबसे अधिक दूद देने वाली भैस की नसल भी मुर रहा है नेक्स कोश्यन, सबसे अधिक दूद देने वाली भहस की नसल मुर रहा है, राजिस्तान में भहस अनुसंधानों प्रजलन केंद कहां पर है, तो बल्लब नगर उदेपुर में है दोस्तों, नेक्स, हासियाकार सिंग वाली भहस की नसल सोर्ती है, नेक्स, भदावरी भहस का रंग होता है, तो तामे जैसा होता है, भारती भहस को समानेता किस नाम से जाना जाता है, तो वार्टर वाफाइलों के नाम से जाना जाता है, दलदली भहस में बुरसुत्र की संक्या 2N कितनी होती है, तो 2N बरावर 48 होती है, रिवर भहसों में बुरसुत्रों की संक्या कि होती है तो 50 केंद्री भैस अनुसंधान संस्थान हिसार हरियाना में है नेक्स 19 कोशन है चले या जलेबी आकार की सिंगो वाली भैस मुर्रा है अत्यदिक गर्मे सहन करने वाली भैस की कौन सी पर जाती है तो भदावरी है रिवर भैस सामानेता किस प्रयोग में आती है तो द भैस के नेक्स 20 को विभिने देशों की तुल्ना में भारत में कितना प्रस्ट भैस है तो 56% भैस का मजचक्र होता है 21 दिन का भैस का गर्वकाल गेस्टेशन पीरियेड कितने दिन का होता है तो 316 दिन का भैस का सारीदिक ताकमान की बात करें तो 37.2 से 38.90 घी उत्पादन ह भारत की सबसे स्रेश्ट नसल भादावरी है व्यापारिक दर्ष्टी से महात्पोर नसल मुर्रा है भैस के दूद में पाया जाता है तो लगभग 83% मोजेरिला चीज किस परसु के दूद से प्राप्त होती है तो भैस के दूद में दूख धाम लग पाया जाता है 5.48% भासा में घुलनसील बेटामिन की बात करें तो ADEK है और जल में घुलनसील बेटामिन BC है नेक्स काउ के बारे में यहां पर भारती गाय का वैग्यानिक ना बोस इंडिकस है बिदेसी गाय का वैग्यानिक ना बोस टारस है और गाय में गुड सुत्रों के संख्या की बात क और गाई के समुग को क्या कहते हैं तो हड कहते हैं गाई के बच्चा देने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं काईविंग या पास्चुरेंग पास्चुरेंग गाई के सरी का तापमान डिग्री सेल्सेस में कितना होता है तो 38 से 39 डिग्री सेल्सेस नेक्स है गाई का नेक्स है भारती दुधारू नसल की पसू साहिवाल गिर्थ लाल सिंधी है दुकाजी डबल परपस नसल की गाएं हरियाना थार पारकर कॉक्रेज डॉगी मेवाती है गाए की भारवारी नसलें की बात करें तो नागोरी है, क्रस्ना वैली है, वाचूर है, मालुवी अमरत महल बिदेशी नसल की गाए की बात करें तो होलिस्टीन, फ्रेजेन है, आयर शायर है, रेड डेन है, जर्सी है, ब्राउन, स्विस है नेक्स बिदेशी नसल की गाय की बात करें यह कम्प्लीट हो चुका है नेक्स गाय की संकर नसले करन स्विश और करन फ्रेश हैं सबसे अधिक वसा वाली गाय की नसल जर्सी 5.5% ध्या नखियेगा देशी गाय की सबसे भारी नसल कौक्रेज है सहीवाल का दूसा नाम क्या है लोला वा मॉन्ट गॉम्री है राजस्थान की कामधेनु नसल राठी है करन फ्राइज किसका क्रॉस है पॉलिस्टरीन इल्टू थार पारकर गाई की किस नसल के कान लंबे होते है तो गिर नागोरी गाई होती है सीधी पीट मजबूत गर्दन चोड़ी चाती गाई का दूद पीला होता है कैरोटीन के काराण नेक्स पॉइंट है दूद का पीज मान होता है तो 6.4 से 6.7 ताजे दूद में अमलेता होती है 0.12 से 0.16 गाई के दूद का आप एच्छे घनत की बात करें तो 1.028 गाई का दूद किसके डेरी उत्पादन बानाने में अच्छा माना जाता है तो चैना के सरवादिक वसा देने वाली गाई जर्सी है सबसे मीठा दूद होता है साहीवाल भारती गाई का सवाई चाल के नाम से प्रसित है कॉकरेज गाई के सरी का दापमान की बात करें तो 31.6 डेग्री सेल्सेस पसूं को बधिया करण का सबसे उत्तम समय सीत रितू है गाई के दूद में वसा रही थोस्पदार्थ 8.5 अंगोरा नसल को किन नामों से जाना चाता है तो नेलोर और अंगोरा के नाम से जाना चाता है नेक्स है यहाँ पर भेंड भेंड का वग्यानिक नाम की बात करें तो ओविस एरिस है भेंडों के समय को क्या कहते है तो फ्लॉक कहते है भेंड का प्रॉंड नर क्या कहलाता है तो रैम कहलाता है भेंड की वैस्क मादा क्या कहलाती है इव और भेंड के मटन को क्या कहते है मटन भेंड की मैथुन क्रिया क्या कहलाती है टपिंग और भेंड की बच्चा देनी की क्रिया लेंबिंग कहलाती है भेंड का बधिया करन नर कहलाता है वीदर और चोकला भेंड पाई जाती है राजस्तान में स्रेष्ट कार्पिट उन प्राप्त होती है बिका नेरी भेंड से केंद्री भेंड यों उन अनुसंधान संस्थान आंबिका नगर राजिस्थान में है केंद्री दूद में प्रोटीन होती है तो कुलाइड के रूप में दूद में दूब्ध सरकरा किस रुप में पास आता है तो घोलक के रूप में दूद में वसा किस रुप में होती है निलंबन के रूप में भेंड की देशी नसलों की बात करें तो मारवाड़ी है उद्वश थल जोदपुर में है इसके कान रोमन टाइप के होते हैं और इसका रंग सफेदवा मूग काला होता है भेंड की विदेसी नसलों की बात करें तो मेरीनो भेंड है मौलिस्तान आस्टेलिया है मादा भेंड के सिंग नहीं पाया जाते नर के सिंग जलेवी आकरिती के होते है और इस भेंड से बिस्कुई सिर्ष्ट उन प्राप्त होती है कराव कुल भेन मादा सींग रहीत होती है या पेल्ड के लिए पाली जाती है तो दोस्तों ये रहे Animal Hasventry पसपालन के questions की अपने theory की class ये पहली class है दोस्तों ये आपको class पसंद आती है तो class को ज़्यादस ज़्यादा like और share करना मत भूलेगा और इसी तरह आपको इस channel के माध्यम से परड़े एगरी कल्चर की questions की class आपको मिलती रहेगी दोस्तों मिलते हैं next class में तब तक के लिए नमस्कार चाहिन धेनवात